के सीनियर नेता, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत स्वागत, यह हमारी दूसरी बैठक है और बहुत प्रड़क्टिव काम हुआ आज, बहुत स्मूदली काम हुआ, लड़ाई, बीजेपी के विचारधारा, उनकी सोच के खिलाफ है, वो देश पर आकरमन कर रहे हैं, बेरोजगारी फैल रही है, देश का पूरा का पूरा धन, चुनों है लोगों के हाथ में जा रहा है, और इसलिए जब हम डिस्कॉशन कर रहे थे, हमने अपने आप से सवाल पूछा, लड़ाई किसके बीच में हैं, ये लड़ाई, उपजिशन और बीजेपी की बीच में लड़ाई नहीं है, देश की आवाज को दबाया और कुछला जा रहा है, ये देश की आवाज के लिए लड़ाई है, और इसी लिए ये नाम चुना गया, Indian National Developmental Inclusive Alliance, मतलब इंडिया, लड़ाई एंडिये और इंडिया के बीच में है, नरेंद्र मोधी जी और इंडिया के बीच में है, उनकी विचारधारा और इंडिया के बीच में है, आप जानते हो, जब भी कोई हिंडुस्तान के सामने खड़ा होता है, इंडिया के सामने खड़ा होता है, तो इंडिया के सामने खड़ा होता है, जब भी कोई होता है,